हेलो एंड जय Hind student, welcome once again to your own channel sir Tarun Rupani. और ये चैनल एक्सक्लूसिवली ICSE बोर्ड के लिए चैनल है और आपके लिए, मेरे राइजिंग स्टार के लिए बायोलॉजी का chapter skin jack of all. Sir ये जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स का मतलब क्या? अरे भाई, एक ऐसा व्यक्ति जो ढेर सारे काम कर सकता है, हाँ, जो बहुत सारे कामों में एक व्यक्ति जो समझदार है उसे कहते हैं जैक। तो स्किन कैसे है sir jack of all trades? हाँ, ढेर सारे काम करता है आपके लिए। आपने सिर्फ इतना ही सोचा कि सिर्फ से सेंस करता है, हाँ सिर्फ सेंस ऑर्गन है, नहीं, आपकी बॉडी के ढेर सारे काम ये करने वाला है। आज आपको मैं डिटेल में इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो स्किन एक कवरिंग नहीं है आपकी बॉडी की, बल्कि आपकी बॉडी का सबसे एक्टिव, हाँ सही वर्ड सुना, सबसे एक्टिव ऑर्गन है आपके बॉडी का। ढेर सारे फंक्शंस करता है, हमारी बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है। क्या सोचा आपने? कहीं आप सोच रहे हैं सर लार्जेस्ट ऑर्गन लीवर तो नहीं है? जी, लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड है। तो लार्जेस्ट ऑर्गन हमारी बॉडी का है और हमारे बॉडी का 15% वेट स्किन का है। कभी आपने लेदर के शूज़, लेदर के बेल्ट्स, लेदर के बैग्स, लेदर के जैकेट्स देखा है? हाँ ज़रूर देखा होगा। ये एक्चुअली स्किन का पार्ट है। स्किन के अपर लेयर को, एपिडर्मिस को हटा करके जो डर्मिस वाला पार्ट है उससे बनाया गया। हाँ, जो शू में लेदर लगा है बेसिकली वो एनिमल लेदर। चलिए तो स्किन के बारे में जानते हैं। स्किन आउटर मोस्ट कवरिंग है, ये अपने आप जान लिया। हमारी बॉडी के पूरे स्ट्रेच पे, यस, आपके सर से लेके पांव तक हर एक जगह स्किन की। स्किन का फंक्शन क्या है? तो स्किन का सबसे पहला फंक्शन है प्रोटेक्ट करना, रक्षा करना, बचाना। हमारे अंडरलाइंग अर्थात नीचे की नीचे की सरफेस को, नीचे के टिश्यूज को शॉक से बचाना, हमारे बॉडी के अंदर जो फ्लूइड्स हैं उन्हें बाहर निकलने से बचाना। हाँ, आपकी स्किन जरा से भी कट जाती है तो खूब सारा ब्लड बाहर आ जाता है, तो स्किन इस ब्लड को, इस फ्लूइड्स को बचाता है, लॉस से बचाता है। और क्या करता है? किसी हार्मफुल सब्सटेंस को हमारे स्किन में एंटर करने से भी, कोई भी सब्सटेंस हमारे स्किन को अंदर नहीं जा सकता क्योंकि स्किन एक इम्परमिएबल सी लेयर है। और क्या करता है? सेंसेशन देता है आपको किसी के टच द्वारा, किसी के हीट, प्रेशर, पेन, सबका पहचान बताता है। और क्या करता है? आपके टेम्परेचर रेगुलेट करता है, आपको ठंडी में, गर्मी में, यस, स्किन हेल्प करता है बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करना। बॉडी में फूड स्टोर करता है। सर ये कैसे? आपकी स्किन की लेयर अगर थिन है, हाँ जरा चेक करके देखो, अपने हाथ को ऐसे चेक करके देखो, अगर आपको लगता है कि आपकी बॉडी की स्किन की लेयर बहुत थिन है तो आप फैट फ्री हो, और स्किन के नीचे थिकनेस है तो आपके स्किन के नीचे एडिपोज टिश्यू में फैट स्टोर हो रहा है, तो ये करता है स्टोरेज ऑफ।
एक्सक्रीशन में मदद करता है क्योंकि स्किन से निकलने वाला स्वेट, पसीना, आपके बॉडी से वाटर, आपके बॉडी से यूरिया और इवन सॉल्ट्स भी निकालता है। और क्या करता है? आपके शरीर को विटामिन डी। कभी आपने सोचा है छोटे बच्चों को मम्मी लोग, न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं, उनको मम्मी लोग सन में क्यों मालिश करती हैं? हाँ, नए बच्चों को जो पैदा हुए बच्चे हैं, मम्मी लोग उनकी खूब रगड़ रगड़ के मालिश करती हैं और उनको धूप में लिटाती हैं, तो सन बाथ देने, क्योंकि विटामिन डी हमारा स्किन सिंथेसाइज कर सकता है, जिससे आपकी बोन स्ट्रांग हो जाए, ग्रिप देता है हमारे स्किन के। हाँ, आप देखेंगे पाम एरिया में ही आपके फिंगर और पाम में क्या है, रिजेस बनी हुई है, आप देखेंगे बहुत सारी लाइंस बनी हुई हैं, तो ये आपकी बॉडी को क्या देता है, ग्रिप देता है। स्किन के स्ट्रक्चर की जब बात करेंगे तो दो बेसिक स्ट्रक्चर से स्किन का स्ट्रक्चर बनाया गया है। सबसे पहला है स्किन प्रॉपर और दूसरा है डेरिवेटिव्स ऑफ द स्किन. हम सबसे पहले बात करेंगे स्किन प्रॉपर की। एक आप कलरफुल डायग्राम आप देख पा रहे होंगे स्किन प्रॉपर का। चलिए मैं आपको डिटेल बताने वाला हूँ स्किन प्रॉपर। तो स्किन प्रॉपर मतलब बेसिकली स्किन दो लेयर से बनी है, आउटर लेयर एपिडर्मिस और दूसरा इनर लेयर डर्मिस। आइए एक डिटेल में इसको डायग्राम के साथ समझेंगे। सबसे पहले बात करेंगे एपी। एपी मतलब होता है बाहर, आउट। तो एपिडर्मिस आउटर लेयर है, ये बहुत थिन लेयर होती है, ये थिन लेयर होती है, बाहर की लेयर होती है आपके स्किन की ऊपर की लेयर। तो ये बनी किससे है? स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम से बनी है। टिश्यू का नाम है एपिथेलियम टिश्यू। ये टिश्यू कैसे बनाई गई होती है? लेयर आफ्टर लेयर, एक के ऊपर दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, क्या कर दी जाओ, लेयर रख दो तो बनेगा। इसीलिए इसका नाम है स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटा में बनी गई है। यहाँ पर तीन आपको रीजन्स दिखाई देंगे। इस पहली लेयर एपिडर्मिस लेयर में तीन रीजन दिखाई देंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। मैं आपके लिए डायग्राम थोड़ा सा बड़ा कर दे रहा हूँ और आपको ए बी सी के रूप में तीन लेयर दिखा देता हूँ। स्क्रीन पर सिर्फ डायग्राम पे कॉन्सेंट्रेट करिए। ये स्किन का डायग्राम है और आप देखेंगे कि आपको तीन लेयर दिखाई दे रही होगी। पहली लेयर सबसे टॉप मोस्ट लेयर आपको दिखाई दे रही होगी स्ट्रेटम कॉर्नियम। ये डेड सेल से बनी लेयर होती है, सबसे ऊपर की लेयर आपके स्किन के ऊपर होती है, सबसे ऊपर की layer stratum corneum. Corneum dead cells होती है जो सबसे सरफेस में होती है। कभी आपने सोचा है कि आपकी मम्मी आपको, आपके पापा आपको कहते हैं बार बार बेटा नहा लो, हाँ हाथ हैंड वॉश कर लो, कभी सोचा ऐसा क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारी जो स्किन है, हाँ, ये जो डेड सेल्स है वो ऊपर रह जाते हैं। तो आप जब नहा लेते हो, आपने हाँ यस हैंड वॉश कर लेते हो, इन सबसे क्या होता है, वो डेड सेल्स रिमूव, सबसे ऊपर की लेयर होती है।
तो ये डेड सेल ऊपर कैसे आ रही है ये भी आप जानेंगे। और इसके नीचे के लेयर आप देखिए ग्रेन्युलर लेयर, बी लेयर देखिए ग्रेन्युलर है। इसमें ग्रेन्युलर लेयर नाम इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें बड़े बड़े ग्रेन्यूल्स हैं। आप देख पाएंगे इस लेयर के अंदर खूब सारे ग्रेन्यूल्स हैं। ग्रेन्यूल लेयर्स सेपरेट करती है, किसको सेपरेट करती है? स्ट्रेटम कॉर्नियम को और स्ट्रेटम मेल्फी। ये जो मेल्फिजी लेयर है ये आउटर मोस्ट लेयर है पहले डर्मिस की। ये पहला लेयर है एपिडर्मिस का। एपिडर्मिस जहां खत्म होता है और वहीं से डर्मिस शुरू होता है। तो आपका एपिडर्मिस बेसिकली तीन पार्ट से मिलकर बना है, स्ट्रेटम कॉर्नियम, ग्रेनुलर लेयर और स्ट्रेटम मेल्फिजी। मेल्फिजी ही सबसे इंपॉर्टेंट है इनमें, यहीं पे नई सेल्स ग्रो हो रही होती है, रैपिडली डिवाइडिंग सेल्स पैदा होती हैं स्ट्रेटम मेल्फिजी में, और यही सेल्स जो ग्रो हो रही हैं वो स्ट्रेटम मेल्फिजी के बाद ग्रेनुलर लेयर में पहुंचती हैं और उसके बाद जब वो डेड हो जाती हैं तो टॉप में चले जाती हैं। और टॉप से हम और आप क्या करते हैं, उसको वॉश करके या रब करके रिमूव कर देते हैं और ये प्रोसेस चलता है। अब आते हैं अगला लेयर डर्मिस लेयर की तरफ। तो एपिडर्मिस क्लियर हो गया। आइए आपको थोड़ा सा कुछ और बता दें इनके बारे में। स्ट्रेटम जो कॉर्नियम है, टॉप मोस्ट लेयर है, जो आउटर मोस्ट लेयर है, वो बहुत सारे डेड सेल से बनी हुई है। यहाँ पर एक फाइबरस प्रोटीन स्ट्रक्चर पाया जाता है जो उसको कलर भी देता है। सही सुना आपने, कलर भी देता है, नाम है केराटिन। हाँ, स्किन कलर देता है बेसिकली। फिर आता है ग्रेन्युलर लेयर, ये एक मिडिल लेयर होती है, और इसके नीचे आता है मेल्फिजियन लेयर, हाँ स्ट्रेटम मेल्फिजी। यहाँ पे ये इनर मोस्ट रीजन है एपिडर्मिस की, थर्ड लेयर है। यहाँ पे बहुत सारी नई cells, rapidly divide cells produce होती रहती हैं जो डेड सेल्स को रिप्लेस करती रहती हैं, अर्थात ये हटता है, डेड सेल्स को रिमूव करता रहता है। तो ये तीनों पार्ट हो गए एपिडर्मिस। अब आइए आपको डर्मिस की तरफ ले चलते हैं। डर्मिस के लिए आपको डायग्राम फिर ध्यान से देखना पड़ेगा। डायग्राम इंपॉर्टेंट डायग्राम है लेबलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से और फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू। हाँ, थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो मैं आपको डायग्राम एक बार पूरा बता दूंगा, एक ही शॉट में आपको डायग्राम क्लियर हो जाएगा। हाँ, इस डायग्राम को थोड़ा सा ध्यान से देखिए, तब आपको दिखाई देगा। अब इस डायग्राम में सबसे पहले मैंने आपको दिखाया एपिडर्मिस, एपिडर्मिस हो गया। अब एपिडर्मिस के बाद नीचे चलिए, एपिडर्मिस के सीक्वेंस में नीचे चलना है, एपिडर्मिस के सीक्वेंस में नीचे चलना है। सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्या, ये रहा ब्लड कैपिलरी। ठीक, कहाँ ब्लड कैपिलरीज दिखाई दे रही है आपको? स्किन के डर्मिस वाले पार्ट में। आप देखेंगे डर्मिस रीजन में ब्लड कैपिलरीज है या ब्लड सप्लाईज आती है। यहीं से क्या हो रहा होता है आपको, ये सेंसिटिविटी पैदा कर पा रही है। और क्या दिखाई दे रहा है आपको, कुछ फ्री नर्व एंडिंग दिखाई दे रही है।
जो कि सेंसरी ऑर्गन का काम करता है। और क्या दिखाई दे रहा है आपको? आपको दिखाई दे रहा है इसमें मौजूद sebaceous gland. Sebaceous gland basically oil gland होता है। क्या आपके स्किन में ऑयल है? चेक करना चाहते हो तो जब आप अपने अर्ली मॉर्निंग में उठे, अपने फेस को या अपने स्किन को ऐसे चेक करके देखिए। हाँ, आपका स्किन अगर स्मूथ है तो समझ जाइए ऑयली है। हाँ, अगर ऑयली स्किन है तो आप उसका केयर कैसे करते हैं ये सोच रहे हैं। हाँ भाई, रेगुलरली वॉश करते रहो, फेस और बॉडी वॉश करते रहो, ठीक है। ऑयल बॉडी का जो एक्सेस बॉडी का ऑयल है वही रिमूव करता है। हालांकि इसका भी मकसद क्या है, प्रोटेक्टिव फंक्शन है। ये छोटा सा ग्लैंड आपको दिखाई दे रहा है, हेयर के साथ ये दिखाई दे रहा होगा, हेयर में मिलता हुआ ये ऑयल ऊपर चला आता है, देख रहे हैं। और क्या दिखाई दे रहा है आपको इसी लेयर पे? इसी लेयर में आपको दिखाई दे रहा है ये ब्लैक कलर का नाग, ब्लैक कलर का एक, अरे एक नहीं है तो हेयर शेप, ये सांप जैसा दिखाई दे रहा है स्ट्रक्चर, बड़ा सा, ये ये बड़ा सा स्ट्रक्चर का कोबरा दिखाई दे रहा है आपको, हेयर शेफ्ट है बेसिकली। अब इस हेयर शेफ्ट को नीचे आएंगे, जब आप अंदर देखेंगे तो आप देखेंगे नीचे आकर का शेप इसका बल्ब जैसा शेप है। ध्यान से देखिए, इसका शेप एक बल्ब जैसे आकार का है, इसीलिए इसका दूसरा नाम भी है क्या, hair bulb. Hair bulb actually में अटैच्ड है हेयर। तो अगर किसी के बाल झड़ने की प्रॉब्लम है तो समझ जाइए उसका हेयर फॉलिकल कमज़ोर है, क्योंकि फॉलिकल क्या करता है, हेयर बल्ब को होल्ड करता है। आपका हेयर जा बल्ब जाके उसमें फिट हो जाता है, ऐसे जाके बैठ जाता है और हेयर फॉलिकल उसको टाइटली पकड़ लेता है। तो अगर आपके बाल जल्दी जल्दी छूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, तो आपका प्रॉब्लम कहाँ है, हेयर फॉलिकल में है। हेयर फॉलिकल जो हेयर बल्ब को होल्ड करता है वो छोड़ देता है। और हेयर फॉलिकल को ब्लड सप्लाई कौन दे रहा होता है? हेयर फॉलिकल को एनर्जी सप्लाई दे रहा होता है हेयर पेपिला। हेयर पेपिला उसको क्या करता है, ये ब्लड सप्लाई देता है, एनर्जी या ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई दे रहा है। इसीलिए जब बाल प्लग करेंगे, खींचेंगे आप, तो बालों में दर्द होगा, क्योंकि हेयर फॉलिकल खिंचाएगा। समझ गए? और आप नीचे आएंगे और थोड़ा नीचे आएंगे डर्मिस में, तो आप देखेंगे आपको दिखाई देगा स्वेट ग्लैंड, अर्थात पसीने का ग्लैंड। हाँ, आपकी बॉडी से जो पसीना निकल के आ रहा है जब आप दौड़ के आते हैं तो यही पैदा करता है। स्वेट ग्लैंड देखिए ऐसा लग रहा है केचुआ है। हाँ भाई, अर्थवर्म है, कहीं जाके लगता है लपेट गया एक दूसरे पे, है ना। ये आपकी मैगी है ढेर सारी जो लगता है लिपट गई एक दूसरे से। और ये स्वेट पोर है ऊपर, जहाँ से स्वेट निकलता है। सर स्वेट पोर तो हमें दिखता नहीं है। हाँ, आपको स्किन में दिखता है क्या स्वेट पोर? नहीं ना, क्योंकि बहुत माइक्रोस्कोपिक। और क्या दिखाई दे रहा है आपको? आप देखेंगे इसके बाद आपको इस डर्मिस के नीचे आपको फैट के मॉलिक्यूल्स दिखाई देंगे। ये फैट की लेयर है। हाँ, जो ऑयल या ग्रीस या जो आपने फैटी सब्सटेंस खाए हो यहाँ पर आगे स्टोर।
और उसके नीचे क्या दिखाई देगा? वेन दिखाई देगा, जिसका काम होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट तक ले जाना। और ये रहा आर्टरीज जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाता है, different parts of the bodies तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचाता है। और एक और ऑर्गन देख लीजिए, इरेक्टर मसल। ये क्या करता है? हेयर्स को, ये मसल लेयर होती है जो हेयर को क्या करती है, ठंडी में क्या करती है, यस इरेक्ट कर देती है, ठीक है ना। बाल कभी कभी नहीं सीधे हो जाते हैं, हाँ, गूज बम्स भी कहते हैं आप लोग। चलिए, तो कलर ऑफ द स्किन का एग्जैक्ट रीजन क्या है? मेल मेलानिन, ठीक है, कैरेटिन नहीं, मेलानिन रीजन है। और मेलानिन कहाँ पाया जाता है? मेल्फिजी लेयर में। आपको याद होगा एपिडर्मिस का थर्ड लेयर है मेल्फिजी, स्ट्रेटम मेल्फिजी, वहीं पर पाया जाता है। और क्या खास बात है, इसका काम है स्किन के जो एक कलर है, स्किन को एक एम्ब्रेला की तरह काम करते हैं, स्किन को अल्ट्रावायलेट रेज से बचाते हैं। और क्या करते हैं, अगर ये कलर आपका स्किन का, कभी आपने आपके क्लासमेट को किसी को देखा है या अपने स्कूल में किसी को देखा है जिनके शरीर पे वाइट वाइट पैचेज हैं? हाँ, एकदम वाइट वाइट सा पैच दिखाई देगा, तो आप समझ जाइए उनको एक, एक स्किन की प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? ल्यूकोडर्मा की प्रॉब्लम। ल्यूकोडर्मा में को कहते हैं विटिलिगो। विटिलिगो क्या होता है? स्किन के कुछ हिस्से में पिगमेंट्स हट जाते हैं। ये जो मेलानिन नाम के पिगमेंट्स हैं जो स्किन को रंग दे रहे थे, कलर दे रहे थे, जैसा आपका कलर है भाई, जैसे कोई फेयर है तो कोई डार्क है, कोई वीटिश कलर है, यही कलर होते हैं ना। तो अगर स्किन का कलर ही नहीं है वहाँ पर, तो बीच बीच में पैचेस है कलर के नहीं, तो वहाँ पर है ल्यूकोडर्मा हो गया। क्या किसी को आज तक ल्यूकोडर्मा का एग्जैक्ट कॉज मालूम चल पाया है? जवाब है नहीं। साइंस अभी इस पर अभी भी बहुत सारे रिसर्चेस कर रही है। एक और बीमारी है एल्बिनिज्म, जब पूरा ही बॉडी या सर से पाँव तक, इवन आईब्रोज भी क्या हो जाते हैं उसके, यस वाइट हो जाते हैं। पूरे स्किन का कलर क्या है, एकदम प्योर वाइट, मिल्क जैसा वाइट, क्योंकि पूरा पिगमेंटेशन नहीं है उसकी body, complete loss of pigmentation, इसे एल्बिनिज्म कहते हैं। हाँ, मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं अगर आपके स्कूल का कोई भी, हाँ प्लीज़ पूरे मान सम्मान रखिएगा, ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये वन ऑफ द एबनॉर्मल बस कंडीशन। फिर आता है डर्मिस। मैंने बताया एपिडर्मिस के बाद क्या आने वाला है, डर्मिस। डर्मिस अंदर की लेयर है और यहीं पे कनेक्टिव टिश्यू मौजूद है, जहाँ पे ढेर सारा केस का काम हो रहा है, चाहे वो स्वेट ग्लैंड हो चाहे सिबेशियस ग्लैंड हो, सब कहाँ पे मौजूद है, डर्मिस में मौजूद है। जो डर्मिस है वो थिक हो जाते हैं पाम वाली एरिया में, जैसे हमारा ये हाथ का पाम है, यहाँ थिक है, देखिए आप यहाँ चेक करिए, स्किन की लेयर थिक है, पैर के सोल्स में भी थिक एरिया है। और मैंने कहा फैट भी यहीं डर्मिस में ही स्टोर होता है, एडिपोज टिश्यू।
अब स्किन से निकलने वाले कुछ ऑर्गन्स, कुछ पार्ट्स नाम डेरिवेटिव्स, जिनमें सबसे पहले पढ़ेंगे हेयर के बारे में। मैंने दिखाया हेयर में हेयर शेफ्ट होता है, जो कि एक <laughs> आपको ब्लैक रंग का ऐसा पार्ट दिखाई दे रहा था। तो ये हेयर शेफ्ट क्या करता है, ये हेयर है जो स्किन से बाहर आ चुका है, एपिडर्मिस से बाहर आ चुका है। हेयर शेफ्ट के नीचे क्या है, हेयर रूट, जैसे पेड़ों की रूट होती है। हेयर रूट वो प्लेस है जहाँ से यस हेयर निकला है, जो आगे जाके हेयर बल्ब बन जाता है, और हेयर बल्ब जुड़ा होता है ब्लड कैपिलरी। इसीलिए मैंने कहा अगर आप हेयर कट करेंगे तो आपको दर्द नहीं होगा, पर आप हेयर प्लग करेंगे, खींचेंगे तो आपको दर्द होगा, क्योंकि हेयर बल्ब में यस ब्लड वेसल्स है। तो हेयर फॉलिकल क्या है? हेयर फॉलिकल एक स्ट्रक्चर है जो रूट को एनक्लोज। मैंने बताया अगर किसी की बाल झड़ रहे हैं तो समझ जाइए उसका हेयर फॉलिकल। ये गूज फ्लैश क्या होता है सर? तो जो इरेक्टर मसल्स होती हैं बालों को क्या करती हैं, सीधा कर देती हैं। हाँ, कभी कभी बाल खड़े हो जाते हैं, कहते हैं ना रोंगटे खड़े कर देना, तो उस समय यही होता है। हम लोग इसे कहते हैं पीलो इरेक्शन। हाँ, pilo erection with condition of goose bumps, है ना, या इसको गूज फ्लैश भी कहते हैं। हेयर इसमें क्या हो जाते हैं, स्ट्रेट हो जाते हैं, ठीक है। अब आता है अगला पार्ट, अगला डेरिवेटिव नेल। हाँ, नाखून। आप नाखून तो बहुत बार काट चुके हैं, पर आपको दर्द तो होता नहीं है। हाँ, दर्द इसलिए नहीं होता है क्योंकि नाखून भी केराटिन, जो उसका केराटिनियस मटेरियल है वो डेड होता है, डेड सेल से बना होता है। तो सर नाखून खींचने में दर्द क्यों होता है? क्योंकि एंड ऑफ दी जो केराटिन होता है वो एक बेस मटेरियल से जाके जुड़ा होता है, इससे एक बेस मटेरियल से जुड़ा होता है वो दर्द। तो नाखून में तीन पार्ट होते हैं, प्लेट, बेड और मैट्रिक्स, ठीक है ना। तो जो प्लेट रीजन है वो तो आप ये जान गए हैं, और बेड रीजन इसके नीचे का सरफेस है, और मैट्रिक्स वो रीजन है जहाँ पे लाइफ होती है, जो एंड पोर्शन है, जो स्किन के अंदर जाता है पोर्शन, वहाँ से खींचेंगे तो दर्द होगा। एक और ग्लैंड हमने स्किन के अंदर पढ़ा था, नाम, हाँ, ऑयल ग्लैंड इसका दूसरा नाम है, क्योंकि ये ऑयल सिक्रीट करता है। ये क्या करता है, आपकी बॉडी में ऑयल सिक्रीट करके एक लेयर क्रिएट कर देता है जो कि वाटर के इवेपोरेशन को रोकता है। अच्छा, कुछ प्रॉब्लम जो सिबेशियस ग्लैंड से रिलेटेड है, पिंपल्स आ जाना। हाँ, आपकी कुछ ग्रोथ की वजह से आप सुनते हैं कि पिंपल आ जा रहा है चेहरे पे, तो पिंपल क्या है, एक तरह का सीबम एक्यूमुलेशन है। हाँ, ऑयल का एक्यूमुलेशन, ऑयल और बैक्टीरियल ग्रोथ का एक्यूमुलेशन, क्योंकि बैक्टीरिया आपके स्किन पे ग्रो करने लगते हैं और इस न्यूट्रिशन ऑयल को पाने के चक्कर में, ठीक है, एंड दे गेट इन्फेक्टेड। ये कुछ छोटे छोटे यस दाने निकल आते हैं, बहुत सारे बच्चे उनको दबा हुआ देते हैं, कुछ वाइटिश पदार्थ निकलता है, वो पस होता है। डेड सेल्स होती हैं, डेड बैक्टीरिया सेल्स होती हैं और डेड ऑयल सेल्स।
और एक्ने क्या होता है? यस, ये सीबेशियस ग्लैंड जब स्वेल हो जाता है तो एक्ने बन जाता है। अगेन ये ग्रोथ में के साइन है, जो कि ग्रोथ का साइन है। ब्लैक हेड्स क्या होते हैं? ब्लैक ब्लैक रंग के क्या हो जाते हैं, डार्क सर्कल्स बन जाते हैं। और ज़्यादातर ये प्रॉब्लम है जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेन कर जाते हैं। हाँ, जब आपकी स्किन को प्रॉपर एयर ऑक्सीजन मिल रही है, फ्रेश वाटर नहीं मिल रहा है, तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। अब आता है स्वेट ग्लैंड। पसीना का आया था, ये एक सिंपल लगेगा कि अर्थवॉर्म है, लगेगा कि कॉइल्ड मैगी है, बहुत सारी ढेर सारी मैगी है। ये स्वेट पोर से क्या करता है, अपना स्वेट निकालता रहता है। हमारी बॉडी में लगभग टू मिलियन स्वेट पोर्स हैं। हमारी बॉडी में वाटर और यूरिया रिमूव करने का काम करता है। स्किन एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन भी आपकी बॉडी से पानी यूरिया निकालता है। अब एक ऑर्गन आता है mammary gland. Yes, mammary gland को सुनते ही आपके दिमाग में एक बैड इमेज आ सकती है, बट आपको ध्यान देना है कि मेमोरी ग्लैंड पाया जाता है, मेल में भी पाया जाता है, फीमेल में भी पाया जाता है। ये भी ध्यान देना है कि मेल के मेमोरी ग्लैंड रूडिमेंट्री स्टेज पे होती है, ग्रोथ होती है, जबकि फीमेल के मेमोरी ग्लैंड्स बड़े हो सकते हैं। एक ग्लैंड और आता है मियोबीमियम। हाँ, मियोबीमियम ग्लैंड, ये क्या होता है? ये एक तरह का मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड है, याद रखिएगा, ऑयल ग्लैंड है ये। ये आई के मार्जिन पे, यस, आपके आई के जो मार्जिन है, कोने हैं, यहाँ पाया जाता है, टिप ऑफ द आई। इसका काम क्या है? ये भी एक ऑयल सिक्रेशन पैदा करता है, लुब्रिकेटिंग मटेरियल पैदा करता है, जो स्किन में क्या करता है, सॉरी आई में क्या करता है, आईलिड को प्रिवेंट करता है ओवरफ्लो ऑफ द टीयर. हाँ, आप इसको महसूस कर सकते हैं, आप आईज को ऐसे कोनों में देख सकते हैं, आई के साइड। यहाँ पाया जाता है मेमोबियन ग्लैंड। दूसरा होता है सिरी सिरोमिनियस ग्लैंड। ये क्या होता है? ये भी एक सेरोमिन, ये भी एक सीबेशियस ग्लैंड है और ये वैक्स लाइक सब्सटेंस प्रोड्यूस करता है जिसका नाम सेरुमेन। हाँ, सेरुमेन। ये क्या करता है? ये कान में जो वाइट वाइट सा पदार्थ निकलता है कान साफ करने पे, कुछ स्टिकी सा मटेरियल निकलता है, ये वही है। इसका काम भी क्या है? ईयर ड्रम को प्रोटेक्ट करना, कान में डस्ट अंदर ना चला जाए, ये करता है सेरुमियस ग्लैंड, क्योंकि सेरुम नाम का एक, सेरुमियन नाम का एक सब्सटेंस प्रोड्यूस करता है। आइए, क्या आपको लगता है कि आपका स्किन आपको टेम्परेचर भी रेगुलेट करता है? जवाब है हाँ। आपकी बॉडी जब ठंडी हो जाती है, आपको ठंड लगने लगती है। हाँ, जब आज कल आप नहा के ठंड से निकल रहे हैं, पानी ठंडे पानी से, तो कपकपी आने लगती है, है ना, दांत कटकटाने लगते हैं। तो ये हमारा मैकेनिज्म है, नेचुरल मैकेनिज्म है वार्मथ लाने का। तो स्किन, हाँ, स्किन जानती है कैसे हमारी बॉडी के टेम्परेचर को। आपको पता है हम लोग मैमल्स और बर्ड्स दोनों ही वार्म ब्लडेड हैं। वार्म ब्लडेड का एक फिक्स बॉडी टेम्परेचर होता है, इसका मतलब है हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को चेंज नहीं करते, जो है वही है। तो इसीलिए तो ठंडी में हम लोग जैकेट्स, मफलर्स, हाँ ग्लव्स क्यों पहन लेते हैं? क्योंकि हमारी बॉडी के टेम्परेचर को हमें मेंटेन, बाहर बहुत ठंडी पड़ रही है, शरीर वो ठंडी को बर्दाश्त नहीं करता। जबकि पाइसेस, हाँ मछलियाँ, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, वो अपने बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं क्योंकि वो warm blooded, sorry cold blooded है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड दोनों शब्द हैं वो इन्हीं दोनों से बनाया गया है, एक्टो और एंडो से बनाया गया। हमारी बॉडी का टेम्परेचर फिक्स है 37 डिग्री सेंटीग्रेड। हाँ फ़ारेनहाइट में पूछोगे तो 98.4 डिग्री। अब हमारी बॉडी में हीट प्रोडक्शन करता कैसा है? हम जो हमारी जो बॉडी में बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस, फूड खा रहे हैं तो उनमें जो ढेर सारा केमिकल्स रिएक्शंस हो रहा है, मेटाबॉलिज्म हो रहा है, उससे हीट पैदा हो रही है। और कहाँ से हीट आ रही है? आपके मस्कुलर एक्टिविटीज। आप कहीं दौड़ के आ रहे हैं तो हीट पैदा हो जा रही है। हाँ कहीं से दौड़ के आ जाओ, कुछ जल्दी से एक्सरसाइजेस कर लो, हाँ जल्दी से यस एक्सरसाइज कर लो, तो भी आप क्या होते हैं, वार्म अप महसूस करते हैं विगरस एक्टिविटी करने से। और या तो कुछ गर्म फूड खाने या पीने से। हाँ भाई गर्म कॉफ़ी पी लो, क्या कहते हो, बॉडी वार्म हो जाए। अब हीट लूज कैसे होता है हमारी बॉडी से? तो हीट लूज स्किन करता है। सबसे बेसिक ऑर्गन हमारा है स्किन। आपकी हीट को क्या करता है, रेडिएट आउट करता है। लंग्स भी हमारी हीट को निकालता है। आप जो एयर ब्रीथ आउट करते हैं, कभी महसूस किया है, वो वार्म एयर है। तो लंग्स क्या करता है, हमारी स्किन से, हमारी बॉडी से क्या करता है, गर्म एयर निकाल देता है। हमारे यूरिन भी इवन आप ध्यान देंगे, या हमारे बॉडी से निकलने वाला हमारा वेस्ट, वो भी वो भी वार्म होता है। और तो और कुछ फूड आइटम्स हैं जो हम ठंडे फूड आइटम्स खा लेते हैं, वो भी हमारी बॉडी। हाँ भाई कोल्ड ड्रिंक पी लो, गर्मी में पीते ही हैं हम लोग, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, छाछ पीते हैं, लस्सी पीते हैं, वो भी हमारी बॉडी का हीट। अब आता है हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल, टेम्परेचर रेगुलेट होना। याद रखिएगा, ऐसा क्यों नहीं है कि हमारी बॉडी का टेम्परेचर अनलिमिटेड तक राइज या फॉल हो जाए। मैंने कहा हमारे बॉडी के एक पर्टिकुलर रेंज है जहाँ तक हमारी बॉडी क्या कर ग्रो कर सकती है, कर सकती है। जैसे ही टेम्परेचर 35 से 40 के बियॉन्ड गया, 35-40 एक नैरो रेंज है जिसे हम ऑप्टिमम टेम्परेचर कहते हैं। 40 के ऊपर जाएगा तो हमारी बॉडी के डाई कर जाएंगे और हमारी बॉडी मर जाएगी। तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर कौन मेंटेन करता है? तो ब्रेन का एक पार्ट है, नाम है हाइपोथैलेमस। वन वर्ड क्वेश्चन आ सकता है। तो द हीट रेगुलेटिंग सेंटर, क्या नाम है उसका? हाइपोथैलेमस। ये क्या होता है? ये एक ब्रेन का पार्ट है, फोर ब्रेन का एक पार्ट है जहाँ पे हीट कंट्रोल होती है। जैसे ही बॉडी आपको ठंडी होने लगेगी, आपको ठंड लगने लगेगी, हाइपोथैलेमस आपकी बॉडी को अलर्ट कर देगा, आपकी एक्टिविटी को विगरस कर देगा। जो ठंड में नहाने के बाद जो कपकपी आ रही है वो यही कर रहा है हाइपोथैलेमस।
और आपको पसीना बहुत निकल रहा है गर्मी में, तो वो भी कौन कर रहा है, हाइपोथैलेमस कर रहा है, वो रेगुलेट कर रहा है आपके, ताकि आपकी बॉडी का। अब ठंडी के दिनों में क्या होता है, ठंडी के दिनों में हमारी ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती है, तो ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं तो हीट लॉस हीट लॉस कम होता है, नतीजा आपकी बॉडी क्या करती है, हीट को प्रिजर्व कर लेती है। जब ठंडी में जब ब्लड वेसल्स पतली हो जाती हैं उसमें कहते हैं वैसो कंस्ट्रिक्शन। क्या कहते हैं, वैसो कंस्ट्रिक्शन। इस समय जब ब्लड वेसल्स रीच कम करती हैं स्किन तक, तो ब्लड सप्लाई कम होने की वजह से येलो सॉरी ब्लूइश या पेल दिखाई देने लगती है। और जब आप हीट रिलीज़ करने लगेंगे, जब आपको लगेगा कि हीट रिलीज़ करना है, इसका उल्टा, तो हॉट वेदर में क्या होता है, ठीक रिवर्स होने वाला आता है। इस समय बाहर का टेम्परेचर बहुत हाई होता है और हल्की सी भी क्या है बॉडी को हीट और नुकसान पहुंचाती है। तो इस समय क्या होता है, ब्लड वेसल्स बहुत ब्रॉड हो जाती है, large volume of blood vessels क्या होती है हमारे बॉडी के स्किन सरफेस आ रही होती है, रीच कर रही होती है। नतीजा वहाँ एवेपोरेशन होता है, वहाँ से स्किन से क्या होता है, वाटर लॉस हो जाता है, स्वेटिंग हो जाती है, और इससे क्या होता है, बॉडी का टेम्परेचर। अच्छा, सन स्ट्रोक और हीट स्ट्रोक क्या है? अरे भाई लू लग जाना, इसका दूसरा नाम। तो इसमें क्या होता है, हमारा जो स्वेट प्रोडक्शन होता है इतना ज़्यादा नहीं होता है जितना हमारी बॉडी को हीट लग रही होती है। नतीजा आपको फीवर हो जाता है क्योंकि आपने हीट बर्दाश्त नहीं। हम कहते हैं ना लू लग गई, और आप जानते ही हैं पानी पीना गर्मी में, इसलिए पेरेंट्स आपके बार बार कहते हैं पानी पियो गर्मी में, पानी पियो, कहीं से आओ जाओ पानी पियो। This brings to the end of the chapter skin. एक शॉट में पूरा स्किन खत्म कर दिया, आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स मैं ही वन शॉट में फिनिश कर रहा हूं। और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आपको किसी भी चैप्टर को पढ़ना हो तो बस चैप्टर का नाम लिखिए और आगे लिख दीजिए बाय सर तरुण। हाँ, आपके मेजर सब्जेक्ट्स यहीं पर इसी चैनल पे कवर हो रहे हो। मिलते हैं अगले चैप्टर में, आपके ही पसंद के चैप्टर। आपको लिखना है, आपने लिखा था स्किन के लिए, तो हमने बनाया आपके लिए। Thank you and love you and God bless you. Bye.